मानपूर प्रखंड के एक नीजी होटल कला रिजॉर्ट में प्रखंड प्रमुक खदीजा इसलाम के द्वारा होली मिलन समारो का आयोजन किया गया उक्तकारेक्रम में मुक्याती थी राज़त के मलसी प्रत्यासी कुमार नागेंदर उर्फ रिंकु यादो विशिस्ट अति थी वजीरगंज विधान सभा के कॉंग्रिस प्रत्यासी डॉक्टर ससी सेखर कुमार उर्फ चिंटु सिंग राज़त युवा अद्धक्च समीर यादो के साथ गन्माने लोग उपस्तित रहे सभा को संबोधित करते हुए रिंकु यादो ने कहा कि मल्स चुनाव मैं नहीं लड़ रहा हूँ सभी त्रिस्तरिय पंचायत के प्रतिनिधी चुनाव लड़ रहे हैं उन्होंने कहा कि मेरा एक ही नारा है लोग सभाना विधान सभा सबसे बड़ा हो ग्राम सभा डॉक्टर ससी सेखर सिंग ने कहा कि हम सभी लोगों को रिंकु यादो को समर्थन कर विधान परीशत में भेजने का काम करना है तभी अब सरसाही को समाप्त कर सकते हैं उक्तमौके पर खदीजा इसलाम ने कहा कि धर्म और जाती से उपर उटकर प्रखंड का विकास करना है उन्हें मानकूर प्रखंड की खदीजा इसलाम भोली और सभरात की सबको सुपकामनाय देती हूँ सर्था करती हूँ कि आप लोग संक्ति पूर्वर्थ गोली और सब्रात अच्छे से मनाएं अच्छे से मनाएं और सब लोग में करना चाहेंगे सब जो उपस्तित हैं आपके बारे में बताइए आप विधान सिभा के प्रत्यासियां और अभी काफी ब्रस्ता रहा है आपको और आप अभी मानपुरी कार्शकिरम में आए हैं क्या लग रहा है इस वार के इलेक्शन में आपके लिए एमल सी का चुनाव में आप जो आये हैं काफी उमीदें हैं लोगों से आप कितना खरा उतरेंगे उस पर उसकी पुरा पुरा उतरने का मैं पुरा प्रयास में यह उमीद भी हमी जगा है यह वीश वर्सों में सारे लोग ना उमीद निश्वास हो गया थे लोग वैसा लग रहा था कि एमल सी कोई चीज दे लिए ही नहीं है बीश वर्सों में एमल सी कि जहां तक बात होते हैं एक ही बात होता था वोन कितना देगा इस वार हम सबों के बीच में जा करके बताना क्या पताने का काम होता है एमल सी किसी को बनने और बनाने के नहीं होता है आपके लिए होता है आपकी ताकत है आपकी आवाज है इस चीज के लिए स्वारे मेंसी बनाए और इस रमीत का परिणाम था चौदा तारी को जिस उत्षा के साथ तीनों जिला से लोग जितने भी जन्पट जिए थे सब लोग अपना नॉमनेशन करने के लिए है आहाए और उनके प्रतिनी के तौर पे मैंने नॉमनेशन किया और इस वार का चुनाव हम नहीं लड़ रहे हैं तीनों जिला के जितने भ साकत बन सके तो क्या यह त्री अस्तरी जो चुनाव है जो एम एलसी का आवाज को सदन तक ले जाने का काम किया जाएगा आपके द्वारा बिल्कुल का मतलब ही वही होता है बन कर करके कोई ऐसा नहीं है कि सुभा कि बस्तू कि हम उसको ले करके सब को उजहार करें लोग त इक ही एक रास्ता है और वीश वर्षों में वैसे लोग आप ही तक इनलसीज बने जो इनके समस्याओं के बारे में कभी एक दिन एक भी मिनट चर्चा करने का सूच भी ने डवलप कर लाने, समय भी ने निकालता है इस पार सारी समस्याओं को ले करके सरकार के कान तक पहुँचाने का मैंने काम करने का प्रयास किया है जुनाब से पहले ही मैंने समस्याओं को मुद्दा बनाने का प्रयास किया है जाहे वो उनका मान समान और पहचान का मुद्दा क्यों नहों चाहे उनका बेतन का मुद्धा क्यों नहों, चाहे उनका अधिकारों की रक्षा क्यों करेगा, ये मुद्धा क्यों नहों, आज अब ससाही जो उनको पर, उनको जितने भी प्रतिलिदी ब्लॉग में, ठाने में, गलक्टर साब कहां जाते हैं, जो उनका बात नहीं सुना जात झाल